हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT एक्सपर्ट ट्रिपल सिक्स पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक मंथली रीडिंग करने जा रहे हैं और उसमें मैंने ज़ोडिएक साइन लिए लियो। लियो यानी Singh Rashi वाले, ठीक है। तो Singh Rashi वालों के लिए पर्सनल लाइफ में क्या होने वाला है और प्रोफेशनल लाइफ कैसी रहेगी वो मैं चेक करने वाली हूँ October माह में, ठीक है। मेरे साथ बने रहिए। आप सभी के लिए एक जनरल रीडिंग है, जितना आपसे मैच हो उतना ही लीजिएगा क्योंकि सबकी सिचुएशन अलग हो सकती है, ठीक है। रीडिंग में जाने से पहले बता दूँ कि अगर आपको personal reading चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर मिलेगा, बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस पे मैं रीडिंग करती हूँ और आपको एक वीडियो रीडिंग में भेजती हूँ, ठीक है, आप ही के व्हाट्सअप नंबर पे, ठीक है। इस तरह की मेरी रीडिंग्स होती हैं और बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस लेती हूँ। इंडिया से बाहर भी हैं तो आप चेक कर सकते हैं, बिल्कुल अफोर्डेबल चार्जेस है, कहीं और नहीं पाएंगे, ठीक है। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कीजिए, फेसबुक पे फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ऑल राइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लियोज़, लियोज़ की मंथली रीडिंग करने जा रही हूँ October माह 2022। ऑलराइट लियो, आपकी डेक शफल कर रही हूँ, फिर मैं देखूंगी आपके दिलो दिमाग में अपनी लव लाइफ को लेके क्या चल रहा है। लियो Singh Rashi October माह, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, पर्सनल लाइफ। मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं आपके पार्टनर, और आप भी कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। मैरिड अनमैरिड सबके लिए ओपन है ये रीडिंग, आप कुछ भी करते हैं तो भी देख सकते हैं। चलिए देखते हैं लियोज़। ऑल राइट, तो आपके लिए क्या दिलो दिमाग में चल रहा है? Eight of wands, six of cups. देखिए, कोई आपके दोस्त हैं या कोई ऐसा इंसान आपकी ज़िंदगी में है जो कि आपका बचपन से जिसको जानते हो आप, ठीक है, बचपन का दोस्त है, किंडरगार्टन साथ पढ़ा है, कॉलेज स्कूल में था, ठीक है। तो अब आपको इन, इनके साथ कुछ ना कुछ, मतलब जैसे कहते हैं ना कि फीलिंग आ रही है, आप बड़े हो गए, बड़े होके आपका रिलेशनशिप वर्कआउट हो, और ये कहीं ना कहीं एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, यानी कि आप लव एरोज़ उनकी तरफ भेज रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे फील होता है। यानी कि कम्युनिकेट करना चाहते हैं, लव का ऑफर देना चाहते हैं, इस तरह की फीलिंग्स मुझे आ रही है, ठीक है। चलिए देखते हैं और क्या चल रहा है आपके दिलो दिमाग में लव लाइफ को लेकर। थ्री ऑफ कप्स, और देखिए आप प्यार में हैं और आपकी दोस्ती है ये, ठीक है। आप किसी को दोस्त मानते हैं, लेकिन अब ये क्या है कि एक लव ऑफर देना चाहते हैं क्योंकि आपकी ज़िंदगी में कोई मतलब ज़िंदगी में लव की कमी है, वो पूरी करने के लिए आपको एक दोस्त चाहिए और दोस्त के लिए आप हाथ बढ़ाना चाहते हैं। अगर आपकी ज़िंदगी में ऑलरेडी कोई है तो उसको आप लव ऑफर देना चाहते हैं, नई शुरुआत करना चाहते हैं, ठीक है। एक बार और लेती हूँ। Leos, page of pentacles and eight of wands. Again communication बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपका, ठीक है, October में, ठीक है। किसी से आप बहुत दिल की गहरी बातें करना चाहते हैं और आप अपने आप से इनिशिएट करना चाहते हैं, यानी कि कोई भी ऐसा ऑफर देना चाहते हैं जिसमें आपका इनिशिएट यानी कि बहुत छोटे रूप में होगा, लेकिन आप कहीं ना कहीं इस बात की शुरुआत October से करना चाहते हैं, ठीक है। तो कोई October में आपकी ज़िंदगी में आने वाला है या फिर आप किसी की ज़िंदगी में जाने वाले हो, ऐसा मुझे यहाँ पे बिल्कुल सही से लग रहा है, ठीक है। चलिए, जिनके बारे में आपके दिमाग में बातें चल रही है, ये ऑफ़र देने की बातें या कम्युनिकेट करने की बातें, तो वो इंसान कौन है, उनकी एनर्जी क्या है, चलिए चेक कर लेते हैं, ठीक है। लियोज के पार्टनर की एनर्जी बताइए बस।
शफलिंग कर लेते हैं पहले, ठीक है। लियोस की पार्टनर की एनर्जी बताइए, क्या एनर्जी में है लियोस के पार्टनर जिनसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, कोई ऑफ़र देना चाहते हैं, वो कौन है? चलिए देखते हैं लियोस के पार्टनर की energy. We have four chakra. ये बार बार आज मेरी रीडिंग्स में आ रहा है ये कार्ड, पता नहीं क्यों। <laughs> किस किस का हार्ट चक्रा खुल रहा है, ओपन हो रहा है, मुझे बताइए, ठीक है। आ, कोई गुड न्यूज़ आपके पास या कोई खुल के बात करना चाहता है, ऐसा मैं देख पा रही हूँ। आपके पार्टनर की एनर्जी है लियो, ठीक है। कोई दिल की बात या खुल के सच्ची बात कोई बताना चाहता है, ठीक है। और देखते हैं, door to romance and walking away, और यहाँ पे द थिंकिंग मैन। देखिए थोड़ी सी एनर्जीज़ को मैं कैच कर पा रही हूँ, लेकिन यहाँ पे देखिए नंबर thirty eight, thirty three, twenty seven, forty six, या तो आपकी एज हो सकती है या फिर कोई ना कोई नंबर इंपॉर्टेंट होंगे। सबसे पहले आप किसी एक मेन चीज़ पे फोकस है, आपकी जो पार्टनर हैं उनकी एनर्जी मैं बता रही हूँ, ठीक है। आपके लिए जो भी पार्टनर मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं, तो इनकी एनर्जी क्या है, किसी एक चीज़ पे फोकस है, ठीक है। और ये एक चीज़ पे फोकस होके या तो हो सकता है कि आ, आप कोई बहुत अच्छा दोस्त या बहुत अच्छा इंसान मानते हैं, ठीक है। ये भी आपकी फ्रेंडशिप को बहुत अच्छा मानते हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, ठीक है। लेकिन कोई हार्ट चक्रा यानी कि किसी का हार्ट चक्रा चक्रा जो है अब तक ब्लॉक था, अब वो दिल की बात कोई खुल के आपको बताना चाहता है, आपके लिए रोमांटिकली सोच भी रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे वॉकिंग अवे की एनर्जी है, यानी कि कोई ना कोई चीज़ ऐसी है जिससे निकल के बाहर आ जाना चाहते हैं, ठीक है। ये क्या एनर्जी है, मैं फ़िलहाल के लिए मैं ऐसे ही कहूँगी कि ये कोई ना कोई रिलेशनशिप है या कोई ऐसी एनर्जी है जहाँ से बाहर आ रहे हैं, ठीक है। कुछ ना कुछ इनको छोड़ना है, ठीक है। इनको ये फील होता है कि कुछ ना कुछ किसी चीज़ को कट ऑफ करना है, किसी को छोड़ना है। जो आपके पार्टनर हैं उनकी एनर्जी बता रही हूँ, ठीक है। तो किसी न किसी को छोड़ना, आपके साथ रोमांटिक होना या आपके साथ वापस से शुरुआत करना, ठीक है, ऐसे मुझे यहाँ पे लग रहा है। चलिए और देखते हैं, फिर क्लियर क्लियर हो जाएगा टैरो से देखेंगे तो। ऑल राइट, इनमें हमें थोड़ा सा क्लेरिफाई नहीं हो पाया, ठीक है, ये क्या चीज़ है। चलिए देखते हैं, आप जिनके बारे में पूछ रहे हैं उनकी एनर्जी क्या है October माह में। यूनिवर्स गाइड कीजिए, October माह में लियो के पार्टनर की एनर्जी बताइए। इस रिलेशनशिप को लियो के पार्टनर किस तरह से देख रहे हैं, लियो के साथ रिलेशनशिप को किस तरह से देख रहे हैं लियो के पार्टनर। टेम्परेंस, ऑल राइट, ये कार्ड अपने आप जंप होके आया है। और फीलिंग्स क्या रहेगी लियोस के लिए? किंग ऑफ वॉन्ड्स। एक्शन क्या लेंगे लियोस के लिए? पेज ऑफ कप्स। चाहते क्या है लियोस से? चाहते तो मैजिशियन, यानी कि ये वाला कार्ड ले लूँगी मैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए नाइन ऑफ पेंटिकल। ये मुझे ऐसा लगता है कि इंसान जो है अकेला ज़्यादा खुश रहता है, ठीक है। जिनसे आप डील कर रहे हैं <laughs> लड़की लड़की कोई भी हो सकता है, लेकिन ये जो इंसान है अकेलेपन में ज़्यादा खुश रहते हैं, ठीक है। ये अपनी लाइफ को फ्रीडमली, मतलब फ्रीडम पसंद है ये जो इंसान है जो आपकी लाइफ में है, ठीक है। तो ये टेम्परेंस यानी कि सेजिटेरियस कोई आपकी लाइफ में हो सकते हैं, ठीक है।
और यहाँ पे जेमिनी कोई हो सकते हैं एयर साइन के, या फिर फायर साइन या एयर साइन में से कोई लग रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए इनकी एनर्जी ये आई है, मेन एनर्जी, ये अकेलापन, मतलब जैसे कहीं अच्छा लगता है इनको अकेले रहना, कोई ज़िंदगी में हो तो इनको मतलब थोड़ा सा अकेलापन महसूस तो होता है, लेकिन ये अप स्वतंत्र रह के इंजॉय करना चाहते हैं अपनी लाइफ, ठीक है। टेम्परेंस का कार्ड ये बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं। आपके रिलेशनशिप में क्या एनर्जी है इनकी, ठीक है। तो सबसे पहले बैलेंस लाना चाहते हैं, ये हील होना चाहते हैं किसी बात से, ठीक है। किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, यानी कि आपके लिए क्या एक्शन, मतलब फीलिंग्स क्या हैं, आपके लिए कुछ सच बताना चाहते हैं आपको। जैसे कि मैंने वहाँ भी देखा इनके हार्ट चक्रा ओपन हो चुका है, कुछ सच्ची बातें ये ताकत और हिम्मत बांध के बताना चाहते हैं, यानी कि कुछ गलतियाँ इनसे भी हुई है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपसे ही गलतियाँ हुई, गलतियाँ इनसे भी हुई है, तो कुछ सच बताने वाली एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। और यहाँ पे देखिए फीलिंग्स में ये पेज ऑफ कप्स की एनर्जी है, कोई गुड न्यूज़ या कोई ना कोई ऐसी बात बताना चाहते हैं जो कि आपसे इनिशिएट करवाएगी, ठीक है। लेकिन ये आपको देख रहे हैं कि आप बहुत ऊपर हो इनसे, ठीक है। आप कहीं ना कहीं इनको अप्रोच नहीं कर रहे, या फिर आप कोई फीलिंग्स में लग रहा है कि आप इनके ऊपर ध्यान ही नहीं दे रहे, ठीक है। तो ये मतलब बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंज बिहेवियर इनका है, ठीक है। ये इनिशिएट करना चाहते हैं, आपको कुछ सच बताना चाहते हैं, लेकिन आपकी एनर्जी को फील करते हैं कि आप इनसे कहीं मतलब इनकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हो, ठीक है। इस तरह से ही मुझे यहाँ पे लग रहा है। और यहाँ पे मैजिशियन मतलब आ, ये कुछ भी करके आपसे चाहते क्या हैं, कुछ भी करके आपको मैजिशियन दो तीन तरह की बातें बताता है, तो आपसे जिस तरह से सिचुएशन में फिट होता है वो लीजिएगा। यहाँ पे सबसे पहले माइंड गेम खेलेंगे कोई ना कोई, ठीक है। ये इनिशिएट करना चाहते हैं, सच बताना चाहते हैं, बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं, लेकिन कोई ना कोई माइंड गेम इनके दिल में चल रहा है जिनसे आप डील कर रहे हैं, ठीक है। और ये कुछ ना कुछ करके मतलब कोई ना कोई शुरुआत करना चाहते हैं आपसे कैसे भी, ठीक है। तो ये क्या एनर्जी है मुझे नहीं मालूम, लेकिन बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन आपके पार्टनर मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, जिनके बारे में कुछ भी सच मैं भी नहीं बता पा रही हूँ, ठीक है। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे टू बी ऑनेस्ट यहाँ पे जो आपके पार्टनर हैं उनके मतलब कई कई तरह की एनर्जीज़ उनके लिए आ रही हैं, ठीक है। तो ये आप जिससे जितनी मैच करें उतना ही लीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लैरिफाई मैं इस जनरल रीडिंग में नहीं कर पाऊँगी, ठीक है। देखते हैं आपकी एनर्जी क्या है इनके लिए। लियोज़ की एनर्जी बताइए अपने पार्टनर के लिए जिनके बारे में पूछ रहे हैं। ऑल राइट, देखिए all tied up, second chakra archangel Ariel, और यहाँ पे मैन होल्डिंग अ कॉइन, और यहाँ पे मैजिशियन, आप भी मैजिशियन हैं, यानी कि माइंड गेम तो आपकी तरफ से भी चल रहा है, मुझे ऐसा दिख रहा है, ठीक है। आ, ये क्या चीज़ एनर्जीज़ है आप दोनों की मुझे <laughs> नहीं पता, लेकिन यहाँ पे देखिए ऑल टाइड अप, आपने अपने आप को बांधा बंधा हुआ महसूस करते हैं आप, ठीक है। कुछ चाहकर भी नहीं कर पा रहे इस रिलेशनशिप के लिए, ऐसा मुझे आपके लिए एनर्जी दिख रही है, ठीक है। आप अपने पार्टनर के पास जाने में अपने आप को बंधन फील करते हैं, कुछ ना कुछ आपको रोकता है, जैसे कोई आप अंदर से नहीं चाहते कुछ करना, ठीक है। मुझे ऐसा फील होता है कि आप अंदर से नहीं चाहते कुछ भी इस रिलेशनशिप में करना, लेकिन आपकी डिज़ायर्स हैं इनके साथ, ठीक है। कुछ क्रिएटिव करें, कुछ सेक्सुअल डिज़ायर्स भी है आपकी, ठीक है, इंटीमेट होना चाहते हैं, कुछ भी, लेकिन यहाँ पे आप इन चीज़ों को चाह कर भी नहीं कर रहे, ठीक है। क्यों नहीं कर रहे मुझे नहीं मालूम। यहाँ पे देखिए मैन होल्डिंग अ कॉइन, मुझे ऐसा नज़र आता है कि या तो डेफिनेटली आपके, आपका जो आपकी जो एनर्जी है वो अपनी career साइड पे लगी हुई है, पैसे के ऊपर लगी हुई है, ऐसा मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। या तो आप इनसे बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, या फिर आपको ये लगता है कि इस रिलेशनशिप में मैं अपने आप को बांध के रखूँगी तो काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक है, यानी कि ओपन अप नहीं होना चाहिए, ऐसा फील कर रहे हैं आप, ठीक है। इनको अच्छा दोस्त मानते हैं आपको, लेकिन ये कहीं ना कहीं ऐसी एनर्जी है कि आपका फोकस या तो आपकी एनर्जी क्या है, आपकी एनर्जी इन इनसे रिलेटेड कोई पैसे की एनर्जी है, ठीक है। यहाँ पे फीलिंग्स वाली बात मैं नहीं देख पा रही हूँ। यहाँ पे देखिए माइंड गेम अगेन मैजिशियन की एनर्जी है। यस, आपके पास सारे टूल्स हैं इस इंसान को मतलब आ, कुछ भी करवा सकते हैं आप कभी भी, ठीक है। इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। ओवरऑल आप इनके लिए डिज़ायर्स रखते हैं, आप इनके लिए एक बहुत अच्छा दोस्त मानते हैं इनको, लेकिन आपका जो फोकस है कहीं और है। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में देखा था, आपका फोकस किसी एक चीज़ पे, यानी कि अगर आप इनसे कोई पैसे की डिमांड कर रहे हैं, कोई लालच है इनसे, तो उस पर आपकी निगाह ज़्यादा है, ठीक है। मैं कार्ड्स को जिस तरह से आते हैं उस तरह से पढ़ती हूँ, मैं मैनिपुलेशन नहीं करती हूँ, तो मुझे यही दिख रहा है आपको ये जो इंसान है, आप लियो इस इंसान को बहुत अच्छा मानते हैं और इसको दोस्त भी मानते हैं, लेकिन आपका फोकस किसी और जगह है, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। देखते हैं कि आप इस रिलेशनशिप को किस तरह से देख रहे हैं October माह में अपने पार्टनर के साथ। देखिए टेन ऑफ सॉर्ड्स, जैसा कि मैं आपको देख पा रही हूँ कि आपके मतलब एक्चुअली मैं बताती हूँ, पहले कार्ड्स निकाल लेती हूँ। आपकी फीलिंग्स, सॉरी, आप रिलेशनशिप में फीलिंग्स क्या है आपकी, रिलेशनशिप के लिए फीलिंग्स क्या है लियो आपकी, फीलिंग्स क्या है लियो की। नाइट ऑफ कप्स, एक्शन क्या लेंगे लियोज, एस ऑफ सॉर्ड्स, चाहते क्या है अपने पार्टनर से लियो, वर्ल्ड, और यहाँ पे देखिए लवर्स। हम्म देखिए मुझे लगता है कि या तो आपके पास या फिर इनके पास कोई ना कोई थर्ड पर्सन है, ठीक है। थर्ड पर्सन की वाइब्स मुझे यहाँ पे आ रही है। <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, यहाँ पे देखिए आप रिलेशनशिप को एक कोई रिलेशनशिप तोड़ के आप नई शुरुआत करना चाहते हैं, किसी को लव ऑफर देना चाहते हैं। हो सकता है कि आप, मैंने इनके लिए देखी तो इन्हीं के लिए आप ये सोच रहे हैं, ठीक है। वेट अ सेकेंड, तो हो सकता है कि आप एक लव ऑफर इन्हीं को देना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे एक्शन क्या लेंगे आप, बहुत कुछ क्लियर कट कहना चाहते हैं, यानी कि रोमांटिक तो होना चाहते हैं लेकिन कुछ क्लियर कट बोलना चाहते हैं और एक नया साइकिल शुरू करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आपके पार्टनर आपसे एक नया साइकिल शुरू करे, ठीक है, एक नया नया साइकिल ऐसा जिसमें आप एक दूसरे से कुछ छुपाएंगे नहीं, ठीक है। ऐसा साइकिल जहाँ पे सच कहने के लिए कहा जा रहा है, ऐसा साइकिल जहाँ पे कुछ टूटेगा नहीं, वापस जुड़ेगा, ठीक है। लवर्स का कार्ड मुझे ये बता रहा है कि यस, आप दोनों के पास या फिर किसी एक के पास चॉइसेस होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन ये जो इंसान है लियोज, आप अपने पार्टनर को चुनना चाहते हैं, इनसे कुछ पूछना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे आपकी एनर्जी ये है कि आप इनसे सवाल जवाब करना चाहते हैं, बहुत कुछ पूछना चाहते हैं और फिर इनको चुनना चाहते हैं। आप इंतज़ार कर रहे हैं कि कब ओपन अप होंगी, ठीक है। ऐसे मुझे एनर्जी लग रही है। अगर आपसे मैच करती है रीडिंग तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, क्योंकि ये रीडिंग जो है बहुत अलग आई है, सबसे अलग आई है। तो मैं यहाँ पे यही कहूँगी कि जो भी सिचुएशन है उसमें आप मुझे बता सकते हैं कि क्या सिचुएशन है, ठीक है। तो ये थी आपकी लव लाइफ। आप नई शुरुआत करने के लिए रेडी हैं, लेकिन आपके पार्टनर थोड़े से मैनिपुलेशन में आ रहे हैं, ठीक है। तो आपकी प्रोफेशनल लाइफ को चेक कर लेती हूँ मैं। ऑल राइट, हाई लियोज़, आपकी प्रोफेशनल लाइफ में क्या है क्या नहीं है वो मैं चेक करने जा रही हूँ, ठीक है। October माह प्रोफेशनल लाइफ चेक कर रही हूँ, ठीक है। चलिए थोड़ा सा शफल कर लेते हैं। मैंने ऑलरेडी डेक को शफल कर लिया है, ठीक है। आपकी एनर्जीज क्या रहेगी लियोज़ October माह, Leos professional life. All right, we have door to blossoming abundance, man holding a heart, woman holding a coin, healer of the ages. All right, cornucopia. आप कुछ स्टार्ट करना चाहते हैं, आपके दिल में कोई ऐसा इंसान है जो कि वाकई में आपका सपोर्टर हो सकता है, बहुत पैसे में इम्पोर्टेंट, मतलब इम्पोर्टेंटली कोई आपकी हेल्प करना चाहता है, ठीक है, और आप किसी का साथ चाहते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है आपके पार्टनर आपके लिए हेल्प कर रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे फील होता है। एक नई, मतलब जैसे कहते हैं ना, ब्लॉसमिंग अबंडेंस का कार्ड है, यानी कि कुछ विश फुलफिलमेंट करना चाहते हैं आप, कोई विश है आपकी, कुछ करने की इच्छा है तो वो आपकी फुलफिल होएगी या होने जा रही है, उसका स्टार्ट मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। कॉर्नुकोपिया, आपने कुछ बीज बोए हैं जिसका आप रिजल्ट देखना चाहते हैं, यानी कि चीज़ को आपने बहुत मेहनत से किसी चीज़ को लगन से किया है, ठीक है, तो उसका मतलब उसके राइप होने का वक्त आ चुका है, यानी कि उसके पकने का वक्त आ चुका है कि उसके हार्वेस्टिंग का डे है। तो ऐसे मुझे यहाँ पे लगता है किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं आप, ठीक है। कॉर्नुकोपिया यानी कि नई शुरुआत हो गई है और उस नई शुरुआत में कोई विश फुलफिलमेंट होने वाली है, कुछ न्यू स्टार्ट होने वाला है, ऐसा मुझे यहाँ पे आपकी रीडिंग में दिखाई दे रहा है, ठीक है। आप अपने आप को किसी चीज़ के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, मेंटली और फिजिकली दोनों तरह से स्टार्ट करना चाहते हैं, और कई तरह से मुझे ऐसा लग रहा है कि आप जो है किसी की हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। आपका पार्टनर आपकी हेल्प कर रहा है या फिर कोई बहुत गहरा मित्र है जो कि जिससे आप हेल्प ले रहे हैं, ठीक है। फाइनेंशियली भी आपको कोई सपोर्ट कर रहा है, ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये जो सपोर्ट है आपको कुछ करने के लिए मतलब उकसा रहा है और डेफिनेटली आपकी कोई नई शुरुआत मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। आप October माह में काफ़ी कुछ गेन करेंगे और काफ़ी कुछ मतलब जैसे कहते हैं कि नई शुरुआत के लिए रेडी रहेंगे। आप मेंटली इस चीज़ के लिए प्रिपेयर करें कि मुझे अब आगे बढ़ना है, ठीक है, इस तरह से। चलिए देखते हैं और क्या चीज़ें हैं। आपके वर्क प्लेस से कोई आ, कोई पर्सन है जो कि आपकी हेल्प करने के लिए तैयार रहेंगे, ठीक है। मुझे दो लोगों की हेल्प आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट लग रही है, ठीक है। कोई मेल और फीमेल, दो लोग हो सकते हैं आपकी जो कि बहुत तरीके से हेल्प करेंगे।
और देखते हैं आपकी करियर साइड से क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। देखिए death, seven of wands, four of swords, page of wands and fool. और यहाँ पे देखिए फोर ऑफ कप्स। आप डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ों को रिजेक्ट कर चुके हैं या फिर आपको मौका नहीं मिला, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा बोर फील कर रहे हैं, कुछ करना चाहते हैं अपने मन के लिए। इवन आप हाउस वाइफ भी हैं तो बहुत ज़्यादा बोरिंग टाइम फील कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप कुछ करें, ठीक है। यहाँ पे देखिए डेथ का कार्ड है, आप किसी चीज़ को पास्ट को छोड़ना चाहते हैं, कोई जॉब था, कोई सर्विस थी जिसको छोड़ के आप नई शुरुआत कर रहे हैं क्योंकि आप में बदलाव आ रहे हैं, ठीक है। आप गिव अप नहीं करना चाहते हैं। हो सकता है कि कोई ऐसा काम है जो कि आप पहले से जानते हैं, ठीक है, लेकिन आपने उसको करना छोड़ दिया था, वापस स्टार्ट करना चाहते हैं। ये भी मैं बहुत से लोगों के लिए देख पा रही हूँ, ठीक है। आपका मन जो है बार बार बदलता है, करूँ ना करूँ, जाऊँ ना जाऊँ, कुछ करूँ ना करूँ, मतलब ऐसे असमंजस में हैं आप, ठीक है। तो यहाँ पे गिव अप नहीं करेंगे आप, थोड़ा सा हील होना चाहते हैं, स्टक एनर्जी से बाहर निकलना चाहते हैं। कुछ प्रॉब्लम्स आपके अराउंड ऐसी दिखाई दे रही है जिससे कि आप निकल नहीं सकते, ठीक है। तो ऐसे में आप कोई ना कोई हेल्प करेगा आपकी, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। तो आप किसी से मीटिंग या कोई ऐसे कम्युनिकेशन करें, कम्युनिकेशन करेंगे जिससे कि आपकी समस्या का समाधान होगा। लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे रिजेक्शन देख पा रही हूँ, यानी कि जो आप चाहते हैं वैसा नहीं हो पाएगा, आपको एडजस्ट करना ही पड़ेगा। यानी कि एडजस्ट करके चलेंगे तो कुछ काम मिल सकता है आपको, ठीक है। यहाँ पे फूल की एनर्जी है, यस फूल की एनर्जी career में आपको एक नया जॉब, नई अपॉर्चुनिटी दिला सकती है, लेकिन आपके माइंड में फिर भी असमंजस रहेगा, ठीक है। कोई जॉब की अपॉर्चुनिटी आपको बेहतर तरीके से मिल सकती है, कहीं नई शुरुआत ज़ीरो से कर सकते हैं आप, ठीक है। किसी काम की आप ज़ीरो से स्टार्ट करें तो डेफिनेटली उसमें आपकी energy back and fro back and forth होती रहती है, यानी कि in and out back and forth होती रहती है, ठीक है। यानी कभी सोचता है आपका मन कि यस कर लें, कभी सोचता है नहीं करें, ठीक है। ये कुछ स्टक एनर्जी है जो कि आपको कुछ बातें रोकती है, ठीक है। तो ये जो हीलिंग है, आप जहाँ पे स्टक हैं उससे आपको बाहर निकलना पड़ेगा, अपने डिसीज़न के लिए खुद डिसीज़न लेना पड़ेगा, ठीक है, और खुद ही चीज़ों को हैंडल करना पड़ेगा, तब आपकी सिचुएशन में कुछ चेंज आ सकता है, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन में देख पा रही हूँ ऑलरेडी, तो आपको बदलना होगा कुछ चीज़ों के लिए, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, आपसे कुछ भी मैच किया ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching my videos. I will see you in my next reading. Bye bye guys.